साथियों, आप सभी जानते हैं कि कई दिन हो गए जब उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की भर्ती परीक्षा की मतलब तिथि घोषित हो चुकी थी और उत्तर प्रदेश पुलिस में रेडियो विभाग में जो रेडियो आपरेटर और कर्मशाला कर्मचारी था उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया कि ज़्यादा बच्चे मतलब उधर यूपी कांस्टेबल में लगे रहेंगे तो अगर कोई धांधली भी हुई होगी तो ज़्यादा लोग आवाज़ नहीं उठा पाएंगे। आपने देखा कि डीवीपीएसटी से पहले मेरिट 90 परसेंट अस्सी परसेंट लगी, अगर डीवीपीएसटी हो जाती है तो मेरिट कहाँ पर जाएगी। जैसा कि सभी को अंदाजा था कि जो ऑनलाइन पेपर है उसमें स्क्रीन शेयर करके बहुत नकल हुई है, वही कि जब नकल होती है तो जाहिर सी बात है जो मेरिट है वो बेतहाशा मतलब हाई जाती है, उसमें कोई आप बच्चे नहीं है कि इसको समझाने के लिए आपको अलग से ही कुछ बताना पड़े, आप स्वयं समझते हैं। फिर साथ ही इस बात को हमने उठाया तो भर्ती बोर्ड ने कहा कि चलो भाई हमने जो डेटा है जिनको भी डीवीपीएसटी में बुलाया है थर्ड पार्टी ऑडिट के लिए हमने भेज दिया है, उसका कोई जवाब नहीं कि कब तक थर्ड पार्टी ऑडिट होगा, क्या होगा। कहने का अर्थ है कि भर्ती बोर्ड और सरकार को कोई फर्क नहीं है, चोर भर्ती हो, नकलची भर्ती हो, कमीने भर्ती हो, सुअर भर्ती हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मेहनती के साथ न्याय हो अन्याय हो, सरकार को इस चीज से कोई फर्क नहीं है। सरकार का उसको लगता है कि जो वो कर रही है वो सब अच्छा है, वो जिस तरीके से भर्ती कर रही है वो उसको ना मेरिट दिखती है, ना मेहनत दिखती है, ना मेरिट में इस तरीके की बेतहाशा वृद्धि दिखती है। तो हम सब लोगों ने ट्विटर कैंपेन की, हम सब लोगों ने आवाज उठाई थी शुरुआत से, ज्यादा उसका असर नहीं हुआ, उत्तर प्रदेश से इसमें ज्यादा असर नहीं होता। तो सारे के सारे हम सभी लोग किसके बारे में सोच रहे थे कि चलो उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का ये पेपर हो जाए उसके बाद में कुछ करेंगे। उसके बाद में मैंने हालांकि ट्विटर से अभी जैसे मैं बहुत सारे आप लोग आपके ग्रुप से व्हाट्सएप के टेलीग्राम के आप मेरा व्हाट्सएप नंबर शेयर कर देते हो, फिर कई साथ 200-300 एक बच्चे एक साथ मैसेज करते हैं, वीडियो नहीं बनाई, बहुत बेकार इंसान है ये सब। तो ज़रूरी नहीं है कि मैं सब सीना खोल के दिखाऊंगा तभी आपको पता चलेगा कि मेरे अंदर क्या बसता है। मैं बैकग्राउंड में भी काम करता रहता हूं। मैं ट्विटर पे ऐसा कौन सा दिन है जब मैं रेडियो आपरेटर की बात नहीं उठा रहा हूं। कम से कम कम से कम 31 तारीख को पेपर खत्म हुआ है, उससे पहले भी बीच में, और 1 तारीख से आज 7 तारीख हो गई, कम से कम कम से कम मैं 4-5 बार तो उठाया हुआ। तो मेरे कहने का अर्थ क्या है कि मुझे अपना दायित्व, मुझे अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी, मुझे अपना पता है। पर बच्चा हम क्या है ना, पाँच सात आठ लाख बच्चों ने पेपर दिया है। हम बहुत थोड़े हैं, थोड़े की बात नहीं सुनी जाती यहाँ पे। आपको सबसे पहले जो जितने भी UP पुलिस रेडियो आपरेटर के बच्चे हैं उन सबको इकट्ठा होना होगा, उन सबको बताना होगा कि भी देखो एक भी यदि चोर भर्ती होता है तो वो बहुत मतलब अन्याय नाइंसाफी है। और इसमें तो आप देख रहे हो कि कितनी ज़्यादा मेरिट लगी है, किस तरह से उनके कितने ज़्यादा मार्क्स होंगे जिन्होंने ऑनलाइन चीटिंग की है, कितने सारे सेंटर से पकड़े गए, उन्होंने पकड़ने से पहले कितनों की स्क्रीन शेयर करके नकल कराई और कौन-कौन से सेंटर, इसके बारे में कोई ना पुलिस को सूचना ना कोई आगे। तो इसको लेकर आज सभी जितने भी रेडियो आपरेटर के छात्र छात्राएँ उन्होंने फिर से एक ट्विटर कैंपेन रखी है आज 10 बजे से। तो अब सभी लोग कोशिश कीजिएगा इस ट्विटर कैंपेन में कामयाब हो, जिसका जो हैशटैग है वो देख लीजिए, UPP underscore radio underscore operator underscore investigation at my Yogi Adityanath at C M office at U P P R P B at साथ ही आप मुझे भी ऐड कर लीजिएगा, जिससे कि मतलब मुझे भी आपके ट्वीट दिखने लगे, मैं भी आपको रिट्वीट कर दूंगा। और राजीव कृष्णा जी करके जो साथी 69 कुछ करके इनका अकाउंट है, ये भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष है, इनको भी आपको टैग करना होगा। तो जब तक आप सारे इकट्ठे होके नहीं बात करेंगे, जब तक आप सारे के सारे अपनी बात सरकार तक नहीं पहुंचाएंगे, अगर आपको लगता है कि कोई यहां सुनेगा तो नहीं सुनेगा। समझे मेरी बात? अब जैसे स्टडी विद कुमार है, ये लिख रहा है सर आप पुलिस की बड़ी भर्ती के चक्कर में, अबे मैं क्या मतलब मैं अधिकारी हूं क्या, मैं कोई सीएम हूं क्या, अजीब इंसान है मैं, मैं तो तुम्हारी सपोर्ट करने के लिए तो थोड़ा बहुत सहायता सहारा दे सकता हूं, वो तो मैं दस बार एक बार ट्विटर पे जाके तो देख, या स्टडी विद लिखने से बुद्धि का इस्तेमाल तो कर ले मेरे भाई। क्यों सुबह सुबह इंसान को गुस्सा दिला रहा है? इंसान की भी सीमा है। कल को मेरे नाम के ऊपर एफ आई आर हो गई, फिर नहीं कहेगा कुछ भी, फिर भी गालियां देगा, डर गया मास्टर। क्या आदमी है यार, आदमी अच्छा करे तो ऐसे में यूपीएसआई 2021 वालों की मदद करके अपमान झेल चुका हूं। अच्छा अच्छा हो तो सब अच्छा, नहीं तो बुरा हो तो मास्टर बुरा। अजीब इंसान है। अबे जो इंसान सपोर्ट करे ना उसको अच्छा नहीं बोल सकता तो बुरा मत बोला कर, कोई नहीं आता वरना सपोर्ट में, फिर मुंह बनाएगा कोई नहीं आएगा। ये मैं तेरे लिए नहीं आया हूं, मेरा दायित्व है अपने मन को शांत करने के लिए। कहीं भी गलत होगा तो वहां कल को मैं अपने आप से आंख मिला पाऊं कि हाँ जी मैंने गलत के खिलाफ आवाज उठाई थी। समझा? एक भी बच्चा होता है गलत उसके लिए भी, दस लाख होते उसके लिए भी, दस करोड़ होते उसके लिए भी बराबर है, ज्यादा कम की नहीं है यहां पे कुछ भी।
ऐसा आदमी है तुम में से बताओ। तो बाबू मैं इन सब के चक्करों में नहीं पड़ रहा है, कोई क्या बोल रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप इसकी टेंशन मत लो। आज दस बजे से सब लोग ट्विटर कैंपेन के लिए तैयार हो, ये बताओ, क्योंकि तुम्हें संगठित होकर लड़ना होगा, वरना यूपीएसआई 2021 की तरह होगा तुम्हारे साथ। चोर भर्ती साठ सत्तर परसेंट, उसमें तो चलो साठ सत्तर परसेंट है, बीस तीस परसेंट को फिर भी मौका मिल गया। वैकेंसी नौ हजार पांच सौ चौंतीस, यहाँ तो वैकेंसी तुम्हारी मुट्ठी भर है, क्या मौका मिलेगा एक भी मेहनती को? इतनी मेहनत करके कोई 324 लाया, कोई तुम्हें से 320 लाया, कोई 310 लाया। अच्छा पेपर था, मॉडरेट पेपर था, इतना इजी पेपर नहीं था। हिंदी भी हम जैसों से भी नहीं हो पा रही थी, ईमानदारी से बताएं तो आपको कई क्वेश्चन तो फिर भी सोचो मेरिट 350 अट्ठावन हद है यार, मतलब कौन सा आइंस्टीन का कहते चाचा ही बैठे थे उसमें सारे, कहते उसी में सारे theory of relativity equal to M C square लगा रहे थे, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो अब सभी लोग आज 10 बजे ट्विटर कैंपेन कीजिए, हाथ जोड़ के इन्वेस्टिगेशन सबका इसमें साथ ही इन्वेस्टिगेशन एक मुख्य मुद्दा है कि भाई इस इन्वेस्टिगेशन को जल्दी पूरा कर दिया जाए। और एक जो मुद्दा है मेन, वो मुद्दा है कि सभी जिसका भी परिणाम है वो सबके रॉ मार्क्स, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स सारे के सारे सार्वजनिक कर दिए जाएं। हमें भी तो पता चले कि कौन कहां का है और कैसे। उसे सीधा डीआईजी क्यों नहीं बना दे रहे हम? अगर उसके इतने अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, वो रेडियो आपरेटर बन के क्या करेगा? उसको सीधा डीआईजी घोषित क्यों नहीं कर देते? तो ये सार्वजनिक कर दे, इससे काफी फायदा होगा कि कम से कम पता चल जाएगा किसके रॉ मार्क्स कितने कैसे हैं। तो सब लोग तैयार हैं और बच्चा मैं साथ हूं, गलत के विरोध में हमेशा, संस्था से हटके पर्सनल भी, बट इन अंतिम लड़ाई आपको लड़नी होगी। समझे मेरी बात? और मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी सक्षम हैं, अपनी लड़ाई लड़ सकते हैं। ठीक है बाबू, चलिए बस आपको यही बताना था। बाकी सभी साथी 10 बजे से ज्यादा से ज्यादा अधिक से अधिक संख्या में ट्वीट कीजिएगा, और हो सके तो मेरी आईडी एक बार जाके देख लेना, जिसको कि मैं आवाज उठाता नहीं उठाता। कम से कम रेडियो आपरेटर के पिछले 10 दिन में दुनिया भर के ट्वीट मिल जाएंगे। और स्टडी विद कुमार जी कहाँ चले गए? थोड़े आदमी बन जाओ, समझे? बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। आदमी चलो बच्चे, यही आपको बताना था। दस बजे से हम भी ट्वीट करेंगे, आप भी ट्वीट करना। और बेटा जो एक ही रनिंग के लिए बोल रहे हैं तो मैं रनिंग के मार्क वो बता चुका हूं क्वेश्चंस। आप रनिंग के या तो तुम भरोसा करो या मत करो, रनिंग के जो क्वेश्चंस बताएं उस पर आप बेटा रनिंग करो। और एक बार ये आंसर किया जाए, एक बार और आपको सेफ स्कोर बता दूंगा, इतनी टेंशन मत लो। पर मैं तुम्हें ये झूठा दिलासा नहीं दे सकता कि तुम्हारे 150 आ रहे हैं तुम भी दौड़ना शुरू कर दो नंबर, ये थोड़ा सा गलत हो जाएगा। बाकी दौड़ना तो इतना किसमें कोई इतनी हार्ड दौड़ नहीं है, थोड़ा थोड़ा रनिंग तो करते रहो। हमने भी रनिंग करनी शुरू कर दी है, उससे क्या फर्क पड़ेगा। धीरे धीरे स्टेमिना बनाना होता है, इसमें नहीं कि तुम्हें ओलंपिक कि जी अंडर 10 सेकंड 100 मीटर दौड़ना है। आराम से 5 किलोमीटर की दौड़, हल्का हल्का दौड़ते रहो, एक डेढ़ महीने में सांस बनेगा, स्टेमिना बनेगा, तब टाइम सेट होगा। पहले दिन से टाइम मत सेट करो। मैं तुम्हारी तरह जगह होता दौड़ मारने में 2 महीने केवल और केवल रिलैक्स होकर दौड़ता। सांस बनाना है, आधा एक घंटा सांस, एक घंटा आराम से दौड़ सकूं, फिर टाइम अपने आप मैनेज कर लेता मैं। चलिए, आप सभी के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। 10 बजे से लगते हैं, थोड़ा सा सरकार को बताते हैं कि भी देखो गलत मत करो, गलत सही चीज नहीं होती। नहीं तो अगर तुम विरोधी नहीं करोगे तो सरकार है कल को अलग ही दिशा में चल पड़ेगी। ठीक है भैया, चलिए बहुत धन्यवाद, thank you, जय हिंद।